नमस्कार दोस्तों, तो आज हम पावर और ELECTRICAL ENERGY के न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी ट्रिक्स और फॉर्मूला बताऊँगा कि आपको न्यूमेरिकल्स कैसे सॉल्व करने चाहिए। तो सबसे पहले हमें पावर का फॉर्मूला देख लेना चाहिए। Power is equal to voltage potential difference into current होता है और ये बेसिक फॉर्मूला है। इसको आप आई स्क्वायर आर भी लिख सकते हैं और वी स्क्वायर ओवर आर भी लिख सकते हैं। यूजुअली ये वाला फॉर्मूला हम पैरेलल कनेक्शन में यूज करते हैं और ये वाला जो फॉर्मूला है हम सीरीज कनेक्शन में यूज करते हैं। उसका एक कारण है क्योंकि जो करंट की वैल्यू होती है वो सीरीज कनेक्शन में सेम रहती है और पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो पैरेलल कनेक्शन में सेम रहता है। तो ये तीन फॉर्मूले आपको याद रखने होंगे और आपको ये भी याद रखना है कि अगर कोई रेजिस्टेंस आर है और उसमें से आई करंट फ्लो हो रहा है for T amount of time, तो यहाँ पे जो हीट एनर्जी बाहर निकलेगी वो होती है आई स्क्वायर आर टी। अगेन इसको आप अगेन आप इसको H is equal to V into I into T भी लिख सकते हैं क्योंकि एनर्जी होती है वो पावर इंटू टाइम होता है। इसको again I square R T भी लिख सकते हैं, पावर की जगह आई स्क्वायर आर और पावर की जगह आप यहाँ पे वी स्क्वायर और आर भी लिख सकते हैं इंटू टी। तो ये कुछ और फॉर्मूलाज हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको ये याद रखना होगा कि किलो वाट आवर जो होता है उसी को हम वन यूनिट बोलते हैं। तो वन यूनिट मतलब वन किलो वाट आवर और वन किलो वाट आवर यानी कि three point six into ten raise to six joules होता है, ठीक है। और बेसिक ओम्स लॉ जो है V is equal to I into R, वो तो हम हर जगह लगा नहीं वाले हैं। तो इसके अलावा आपको थोड़ा ये भी ध्यान रखना है कि अगर आपको किलो वाट आवर के क्वेश्चंस आते हैं तो पावर जो है उसको आप किलो अगर वॉट में है तो किलो वाट में कन्वर्ट करें और फिर टाइम जो है वो अगर सेकंड में है तो उसको आवर में कन्वर्ट करें। फिर अगर इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको एनर्जी जो मिलेगी वो किलो वाट आवर में डायरेक्ट ही मिल जाएगी। वरना आपको क्या करना पड़ेगा, इसको वॉट में, इसको सेकंड्स में, तो जो प्रोडक्ट आएगा वो जूल्स में आएगा, वापस से वो क्रॉस मल्टीप्लाई करके जूल्स को आपको के डब्ल्यू एच में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो कि थोड़ा डिफिकल्ट है। तो इतनी चीजें आप ध्यान में रखेंगे तो आपके न्यूमेरिकल्स काफी अच्छे जाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं फर्स्ट न्यूमेरिकल से। तो यहाँ पे हमारे पास एक बल्ब है, उसका रेजिस्टेंस हमें 500 ओम दिया गया है। इसमें से जो करंट पास हो रहा है वो 0.4 एम्पियर्स का जो करंट है वो फ्लो हो रहा है। तो सिंपल है ये numerical, power is equal to हम I square into R formula use करके आई की जो वैल्यू है 0.4 स्क्वायर इंटू जो रेजिस्टेंस हमें दिया गया है वो 500 है और सिंपली हम 0.4, 0.4 का स्क्वायर करेंगे तो ये आ जा रहा है, यहाँ पे जो प्रोडक्ट है वो आ जा रहा है 80, 0.4 का स्क्वायर इंटू 500 और ये जो है एसआई यूनिट में आपका आंसर आएगा, यानी कि वॉट्स में, क्योंकि सब कुछ हमें एसआई यूनिट में दिया गया है। और अब हम पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करेंगे। आप कोई सा भी फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, आई इंटू आर भी यूज कर सकते हैं आप, आप P is equal to V square over R भी यूज कर सकते हैं, दोनों से आंसर सेम आएगा। फिर भी हम एक बार चेक कर लें। आई की जो वैल्यू है वो 0.4 एम्पियर है, ये 500 ओम है, यानी कि जो हमारा आंसर आएगा वो 4 इंटू फिफ्टी और ये जो आंसर है वो आएगा 200 वोल्ट्स। दूसरी मेथड से हम देख ले, पावर की जो वैल्यू हमने निकाली वो है 80 is equal to V square divided by 500, तो वी स्क्वायर की जो वैल्यू है वो 500 इंटू एटी आएगी, यानी कि एट फाइव ज़ा फोर्टी, यानी कि और तीन जीरोस लगेंगे। तो v की जो वैल्यू है वो अंडर रूट ऑफ 40,000, यानी कि जो v की जो वैल्यू है वो आएगी 200 वोल्ट। तो हम कोई सी भी फॉर्मूला लगा के ये न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल। तो यहाँ पे करंट जो है एक कॉइल में से पास हो रहा है, तो हम आप ऐसा समझ लीजिए कि एक हीटिंग कॉइल है, यहाँ से दो मिनट के लिए टू एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है। इसका जो रेजिस्टेंस है वो 75 ओम्स है इसका रेजिस्टेंस, और दो मिनट के लिए, दो मिनट यानी कि ये हो जाएगा 120 सेकेंड्स। तो कितनी हीट एनर्जी जनरेट हो रही है? तो अभी हमने फॉर्मूला देखा H is equal to I square into R T. तो आई की जो वैल्यू है वो टू यानी कि टू स्क्वायर, आर जो रेजिस्टेंस है वो 75 और टाइम जो है वो 120, क्योंकि हमने सब कुछ ऐसा यूनिट में कन्वर्ट कर रखा है तो हमें आंसर जूल्स में आएगा। ठीक है, तो टू स्क्वायर यानी four into seventy five into one twenty, तो अगर आप इसका प्रोडक्ट निकालेंगे seventy five into four into one twenty, तो आपको आ जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड जूल्स। तो ये हमारा पार्ट ए का आंसर है। अब बी पार्ट की बात करें तो कितना चार्ज पास होगा, तो उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है Q is equal to I into T. हम जानते हैं कि करंट की जो वैल्यू होती है वो चार्ज अपॉन टाइम होता है, तो Q is equal to current जो है वो दो एम्पियर है मल्टीप्लाइड बाय टाइम 120 सेकेंड से। अगर आपको आंसर ऐसा यूनिट में चाहिए यानी कि कूलम में, तो आपको सब ऐसा यूनिट में रखना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा 240 कूलम्स। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारे पास एक बल्ब है। बल्ब के जो क्वेश्चंस होते हैं काफी इंटरेस्टिंग होते हैं, आपको थोड़ा ध्यान से चलना पड़ेगा। यहाँ पे 60 वॉट का बल्ब है, रेटेड एट 250 वोल्ट्स, यानी कि अगर आपने ये बल्ब की अक्रॉस 250 वोल्ट्स की बैटरी या फिर एसी सप्लाई लगाई तो ये 60 वॉट पावर से ग्लो करेगा। अगर इससे कम वोल्टेज आप यहाँ पे देते हो तो ये जो बल्ब है वो डिम हो जाएगा। अगर ज़्यादा देते हो 250 से तो ये बल्ब फ्यूज हो जाएगा। तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है यहाँ पे। तो लेकिन हम ये मान के चलते हैं, क्वेश्चन कोई सा भी हो, वोल्टेज कम हो या ज़्यादा हो, आपको ये चीज़ याद रखनी है कि रेजिस्टेंस जो है वो बल्ब का कांस्टेंट रहता है। आइडियली जब आप बल्ब को कनेक्ट करते हैं सर्किट में तो गर्म होने के कारण उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, लेकिन हम वो चीज़ यहाँ पे अवॉइड करते हैं। तो सबसे पहले आइए हम यहाँ पे P is equal to V square over R से बल्ब की रेजिस्टेंस निकालें, और रेजिस्टेंस होता है V square upon P। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस आएगा वो we square यानी कि 250 स्क्वायर अपॉन जो पावर है वो 60। तो यहाँ पे जो बल्ब की रेजिस्टेंस आएगी आइए निकालें 250 डिवाइडेड बाय 60 यानी कि 1000 1041.6 ओम आ रहा है। लेकिन अगर आप इसको ऐसे भी रख के हम ट्राई कर सकते हैं न्यूमेरिकल सॉल्व करने की। अब क्वेश्चन में दिया गया है कि यहाँ पे जो बल्ब है वही वाला सेम बल्ब जिसका रेजिस्टेंस यही रहेगा, बल्ब चाहे इस कनेक्शन में हो या फिर और कोई वोल्टेज में, बल्ब का रेजिस्टेंस सेम रहेगा। तो यहाँ पे बल्ब का जो वोल्टेज है हमने 200 वोल्ट्स प्रोवाइड किया हुआ है, यानी कि यहाँ पे बल्ब थोड़ा डिम रहेगा। ठीक है, तो पावर हमें निकालना है, पावर 60 वोट नहीं रहेगा, उससे कम हो जाएगा, लेकिन बल्ब का जो रेजिस्टेंस है वो यही रहेगा। तो again power is equal to V square over R निकालें तो पावर हमें निकालना है। We square की जो वैल्यू है वो है 200, यानी 200 का जो स्क्वायर डिवाइडेड बाय are, आपको अगर यही रखना है 250 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 60, यानी कि 60 ऊपर आ जाएगा। तो अगर आप इसको सॉल्व करें तो ये आ जाएगा 200 into two hundred upon two fifty into two fifty into sixty। ठीक है, तो ये दोनों जीरोस यहाँ पे दो जीरोस से कट जाएंगे, तो फाइव फोर्टी ज़ा, फाइव फाइव ज़ा, फाइव वन ज़ा, फाइव एट ज़ा फोर्टी। अब हमारे पास यहाँ पे अगेन फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव ट्वेल्व ज़ा सिक्सटी, तो यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो हम कैलकुलेट करें, सिक्सटीन मल्टीप्लाइड बाय ट्वेल्व यानी कि one ninety two divide by five यानी कि आ रहा है थर्टी एट पॉइंट फोर वॉट्स। जैसा कि मैंने आपको कहा था, यहाँ पावर की जो वैल्यू है वो कम हो गई है और बल्ब जो है वो डिम ग्लो कर रहा है।
अब हमें ये पूछा है कि how is the power affected, तो हमने बोला है कि पावर की जो वैल्यू है वो घट गई है। लेकिन मैं यहाँ पे पहला पार्ट जो है वो जो करंट वाला पार्ट वो मैं आपको कहना अब चाहूँगा। तो यहाँ पे अगर आपने यहाँ पे 250 का लगाया हुआ है बैटरी, तो यहाँ पे जो करंट निकलेगा वो होगा P is equal to V into I। तो वोल्टेज हमें पता है 250, पावर हमें पता है 60, तो I जो है उसे हम सेफ वैल्यू ऑफ करंट बोलते हैं। 250 के आगे अगर आप वोल्टेज लगाते हैं तो बल्ब फ्यूज हो जाएगा और यहाँ पे जो करंट की वैल्यू ये 60 बाई 250 यानी कि ये हो जाएगा 0.24 एम्पियर्स। इससे ज्यादा करंट अगर आपने बल्ब में से पास किया तो भी बल्ब फ्यूज हो जाएगा, यानी कि ये सेफ वैल्यू ऑफ करंट है। ठीक है, तो आइए हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल पे चलें। वापस से हमें एक बल्ब दिया हुआ है, सेम यहाँ पे सेम टाइप का क्वेश्चन है, 100 वॉट इसकी पावर है, लेकिन कब? जब हम इसके अक्रॉस 250 वोल्ट्स की बैटरी लगाएँ तब। तो सिंपल है question, P is equal to V into I, तो पावर हमें 100 वॉट दिया गया है, 250 वोल्ट्स की सप्लाई है, तो 100 डिवाइड बाई 250 जो है वो सेफ वैल्यू ऑफ करंट यानी कि 0.4 एम्पियर्स आ जाएगा, क्योंकि सब चीज एसआई यूनिट में है तो आंसर भी एसआई यूनिट में आएगा। अगर इससे ज्यादा आपने करंट पास किया, यानी कि अगर आपने बैटरी का वोल्टेज इससे ज्यादा यहाँ पे रखा तो ये बल्ब फ्यूज हो जाएगा। इस ये सेफ वैल्यू ऑफ करंट है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 220 वोल्ट्स की सप्लाई और 100 वॉट इसका पावर है, तो पूछा गया है कि रेजिस्टेंस कितना है, यानी कि power is equal to I square into R, ये भी यूज कर सकते हैं, power is equal to V square over R, ये भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज करेंगे क्योंकि हमें वो अबाउ क्वेश्चन सॉल्व, ये वाला जो पार्ट है वो सॉल्व करने के लिए हमें आई की वैल्यू चाहिए होगी। तो हम पावर की वैल्यू हम यहाँ पे 100 रख देंगे, that is equal to 220 का जो स्क्वायर है डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, यानी कि जो रेजिस्टेंस है वो आ जाएगा 220 इंटू 220 डिवाइडेड बाय 100। तो एक एक जीरोस यहाँ से कट जा रहे हैं, 22 22 ज़ा 484 ओम्स, ये हमारा आंसर होगा। और हम ये मान के चलते हैं कि कभी भी बल्ब को आप और कहीं जगह पे कनेक्ट करें या फिर 110 वोल्ट या फिर कुछ भी वोल्टेज पे कनेक्ट करें, हम रेजिस्टेंस कांस्टेंट मान के चलते हैं।
तो सेफ़ वैल्यू ऑफ़ करंट पूछा गया है तो हमें P is equal to V into I इससे भी निकाल सकते हैं। तो पावर जो है 100 वॉट्स है, वोल्टेज हमें मैक्सिमम 220 वोल्ट्स दिया गया है, करंट की वैल्यू हमें निकालनी है तो current is equal to 100 divided by 220 ये सब ऐसा यूनिट में है तो करंट की वैल्यू एम्पियर में आएगी। ठीक है तो 10 डिवाइडेड बाई जो 22 होता है वो 0.45 होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बल्ब ऑफ़ पावर 40 वॉट और इसको हम इतने घंटे चला रहे हैं इतने दिन के लिए तो कितनी ELECTRICAL ENERGY कंज्यूम होगी? देखिए दोस्तों, आप सबसे पहले ये एंड इन माइंड रखें कि यहाँ पे किलोवाट आवर में आप आंसर कैलकुलेट करें, उसके बाद जो है जूल्स में कन्वर्ट करना काफी इजी हो जाता है। काफी बच्चों को मैंने देखा है वो आई स्क्वायर आर टी के चक्कर में पड़ जाते हैं और जो कि बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि आपको 12.5 आवर्स को 60 इंटू सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके फिर मल्टीप्लाई बाई 30 करके वो सब बहुत लंबा कैलकुलेशन हो जाएगा। तो सिंपली हमें ELECTRICAL ENERGY निकालनी है, तो मैंने आपको जैसे ही पहले बताया कि आपको किलोवाट आवर में आंसर लाना है। तो एक ही बल्ब है तो आप ऐसे लिखें बल्ब, यहाँ पे आप पावर लिखें और यहाँ पे आप टाइम लिखें। तो बल्ब एक ही है, ये नंबर ऑफ बल्ब्स, उसका पावर 40 वॉट है और टाइम जो है हम 12.5, ये पर डे का कैलकुलेशन मैं बता रहा हूँ पर आवर। सिंपली आप ये दोनों को मल्टीप्लाई किए तीनों को, तो यहाँ पे जो 40 इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव आएगा वो आ जाएगा 500। तो इन दोनों का power into multiplied, power into time और मल्टीप्लाइड बाय नंबर करें, मतलब ये आएगा तो एनर्जी। तो यहाँ पे 500 वॉट आवर आपको आ रहा है, ठीक है। अब इसको मैं कन्वर्ट करूँगा किलो वाट आवर में, यानी कि डिवाइडेड बाय 1000। तो 500 डिवाइडेड बाय 1000, अब ये आ जाएगा आंसर हमारा किलो वाट आवर में, ठीक है। और ये 0.5 किलो वाट आवर आ रहा है पर डे। इसको मैं मल्टीप्लाइड बाय 30 करूँगा तो ये हमारा आ जाएगा number of units per month, क्योंकि एक यूनिट को ही हम एक किलोवाट आवर बोलते हैं। तो ये आ जा रहा है आपका वन बाई पॉइंट फाइव यानी कि वन बाई टू, और ये आ जाएगा फिफ्टीन किलो वाट आवर, और फिफ्टीन किलो वाट आवर यानी कि फिफ्टीन यूनिट्स। तो यही हमारा आंसर रहेगा। अगर आप इसको जूल्स में कन्वर्ट करके वापस वो करेंगे तो काफी लंबी प्रोसेस हो जाएगी, तो थोड़ा ध्यान रखिए। आइए नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखें। यहाँ पे हमारे पास एक इलेक्ट्रिक प्रेस है, तो सेम मेथड हम फॉलो करेंगे। यहाँ पे हम नंबर लिखेंगे इलेक्ट्रिकल अप्लायंस का, उसके बाद यहाँ पे उसका पावर लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे टाइम लिखेंगे और फाइनली इन सब का जो प्रोडक्ट है उसे हम एनर्जी बोलेंगे। ठीक है? तो इलेक्ट्रिक प्रेस हमारे पास एक है, उसका पावर जो है वो 750 वॉट है, टाइम है 16 आवर्स, मतलब हम पर डे कर रहे हैं या पर मंथ उसका कुछ दिया नहीं गया, लेकिन हम इन जनरल इसका यूज करेंगे। अब इन तीनों को हम अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये जो आंसर आता है वो 12,000 वॉट आवर आ रहा है। यूनिट भी आपको खास देखनी है, watt into hour is watt hour, number का कोई यूनिट नहीं होता है। इसको अगर मैं डिवाइडेड बाय थाउजेंड करूं तो ये किलो वाट आवर में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि इलेक्ट्रिकल जो एनर्जी है वो आ रही है 12 किलो वाट आवर, जो हमारा आंसर है। इसको हम 12 यूनिट्स भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है, यहाँ पे उसका जो रेजिस्टेंस है वो, तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को हम सिंपली एक रेजिस्टेंस से डिनोट करेंगे। 200 ओम उसका रेजिस्टेंस है और ये जो ऑपरेट हो रहा है वो 200 वोल्ट्स पे हो रहा है। ठीक है, तो हमें पूछा गया है कि अगर हम इसको पाँच मिनट के लिए अगर ऑन रखते हैं तो इसमें से कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है, अब आप देख सकते हैं कि ये जो टाइम है ना वो हमें आवर्स में नहीं दिया गया है, यानी कि हमें आंसर जूल्स में पूछा गया है और दोनों में आपको करना ही है। ठीक है, तो जैसा भी आपको ठीक लगे आप पहला वो कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं मुझे मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करना है और फिर आवर्स को आप पावर से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी वो एक अच्छी मेथड है, या फिर आप H is equal to simply जो ELECTRICAL ENERGY है वो I square R T, heat energy और ELECTRICAL ENERGY दोनों सेम होती है एक्सप्रेशन, तो आई स्क्वायर आर टी या फिर आप वी स्क्वायर अपॉन आर कुछ भी यूज कर सकते हैं, V square upon R into T भी यूज कर सकते हैं, वही ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि आपको वोल्टेज दिया गया है। तो 200 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय आर जो रेजिस्टेंस है वो भी 200 है और टाइम जो है वो मिनट्स में आपको सेकंड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो 5 इंटू सिक्सटी। अब जो आपका आंसर आएगा वो जूल्स में आएगा, तो ये आएगा 200, एक कट हो जाएगा इंटू फाइव सिक्स थ्री हंड्रेड, तो ये अगर आप मल्टीप्लाई करें थ्री टू ज़ा सिक्स और चार जीरोस, इतनी जूल्स में एनर्जी हो रही है। और अगर आपको ये, ये भी आप जानते हैं कि one kilo watt hour is equal to three point six into ten raise to six joules, तो इतनी जूल्स यानी कि sixty thousand six into ten raise to four joules यानी कितने किलो वाट आवर्स। तो आप अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करें, इसको हम एक्स माने, तो ये हो जाएगा three point six into ten raise to six divided by six into ten raise to four, यानी कि ये जो आंसर आपका आएगा zero point zero one six kilo watt hour आ जाएगा। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। Next question, bulb operates at 12 volts, 24 watt उसका पावर है और 20 मिनट्स के लिए हम उसको चला रहे हैं, तो कितना करंट और क्या जो एनर्जी है वो हमें फाइंड करनी है। तो आइए देखें। तो एक बल्ब है, को हम 12 वोल्ट्स, अब तब वो जो पावर जनरेट कर रहा है वो है 24 वॉट्स। ठीक है, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे करंट निकालना है, तो power is equal to voltage into current. तो पावर की जो वैल्यू है वो 24, यहाँ पे वोल्टेज 12 इंटू करंट, यानी कि करंट की जो वैल्यू है वो 2 एम्पियर आ जाएगी। और बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है क्योंकि सब कुछ एसआई यूनिट में है तो हम आंसर एम्पियर्स में लिखेंगे। अब एनर्जी हमें पूछा गया है तो एनर्जी मिनट्स में से हमें सेकंड्स में कन्वर्ट करनी होगी। तो ELECTRICAL ENERGY जो है वो V into I into T भी लिख सकते हैं या फिर V square upon R into T भी लिख सकते हैं। आपको देखना है कि कौन सी वैल्यू जो है वो आपके लिए इजी रहेगी, या P into T भी लिख सकते हैं, ठीक है, तो और I square into R T भी लिख सकते हैं। तो मैं जैसा मैं देख रहा हूं कि यहाँ पे पावर डायरेक्टली हमें दिया हुआ है 24 वॉट्स और 24 वॉट यानी जूल पर सेकंड, और जो टाइम है वो 20 मिनट्स है यानी 20 इंटू सिक्सटी। तो मेरे ख्याल से ये जो कैलकुलेशन है आपके लिए थोड़ा ठीक रहेगा। काफी दूसरी फॉर्मूला में आपको थोड़ा मल्टीप्लिकेशन स्क्वायर वगैरह करना पड़ सकता है। तो यहाँ पे आप देखें तो 24 इंटू सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व यानी 1200 जूल्स, वापस से आप इसको मल्टीप्लाई करें तो ये आपको आंसर 28800 जूल्स आ जाएगा। यहाँ पे करंट 0.2 एम्पियर्स फ्लो हो रहा है एक वायर से, यानी कि हम वायर का रेजिस्टेंस अगर मान के चले आर, तो इसके जो एंड से यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस अगर आप वोल्ट मीटर ऐसे लगाएं तो यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है 15 वोल्ट्स है, यहाँ से करंट जा रहा है वो 0.2 एम्पियर से, तो हम अगर ओम्स लॉ लगाएं V is equal to I into R, तो यहाँ पे आर की वैल्यू हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। 15 is equal to I 0.2 into R, यानी आर की जो वैल्यू है वो 15 डिवाइड बाई 0.2, यानी कि ये 150 डिवाइडेड बाई 2 यानी कि 75 ओम्स आंसर है। दूसरे पार्ट में हम देखें कि energy produced in 1 minute, यानी आप अगेन एनर्जी की जो वैल्यू है वो पावर इंटू टाइम भी लगा सकते हैं। पावर दिया है नहीं दिया है, यानी कि आप यहाँ पे V into I into T भी लगा सकते हैं। तो जो वोल्टेज की वैल्यू है वो 15 है, सभी कुछ ऐसा यूनिट में है 0.2। टाइम जो है हमें 1 मिनट यानी कि 60 सेकेंड्स लेना पड़ेगा, तभी हमें आंसर जूल्स में मिलेगा। तो 15 इंटू 15 इंटू 0.2 इंटू 60 यानी कि 2 इंटू 6, तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन यानी कि 180 जूल्स आपको आंसर आ जाएगा।
तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि हमारे पास दो बल्ब्स हैं 60 वॉट और 240 वोल्ट्स पे ऑपरेट होते हुए, और यहाँ पे अगर हम दोनों बल्ब को सीरीज में जोड़े और एक को सेपरेटली सिंगल जोड़े 240 के वोल्ट्स के साथ, कुछ इस तरीके से, ये हमारा एक सिंगल बल्ब है, इसको हमने 240 वोल्ट्स प्रोवाइड किया हुआ है और ये जो बल्ब की ब्राइटनेस है वो 60 वॉट होगी, 60 वॉट, ठीक है। लेकिन ये कहा गया है कि सेम ऐसा ही एक और बल्ब इस बल्ब के साथ अगर हम सीरीज में जोड़ें और बैटरी वोल्टेज अगर हम 240 वोल्ट ही रखें तो दोनों की जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगी। सपोज ये हम बल्ब B1 कहें, यही वाला बल्ब B1 और उसके जैसा आइडेंटिकल बल्ब B2, तो दोनों की जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगी। आइए समझते हैं क्यों। तो सबसे पहले आप ये देखें कि यहाँ पे जो पावर है वो 60 वॉट है। अब 60 वॉट क्यों है? क्योंकि power is equal to V square over R होता है। तो resistance of the bulb R है यहाँ पे, और यहाँ पे ये जो सेकंड केस है उसमें आर और आर दोनों सीरीज में जुड़ जाएँगे, यानी कि टू आर रेजिस्टेंस। तो अगर आप देखें तो डबल रेजिस्टेंस बढ़ने से जो करंट की जो वैल्यू है वो हाफ हो जाएगी, क्योंकि बैटरी का वोल्टेज आप वही रख रहे हैं और वोल्टेज सेम रख के आप रेजिस्टेंस डबल करें तो करंट हो जाएगा हाफ। तो अगर करंट हाफ होता है तो power is equal to I square into R होता है, यानी कि करंट की जो वैल्यू है वो आई से आई बाई टू हो गई, यानी कि पावर वन फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों बल्ब जो है वो thirty thirty sorry sixty watt divide by four यानी कि पंद्रह वॉट से चलेंगे, यानी कि दोनों की ब्राइटनेस काफी कम हो जाएगी। वापस से हम इस चीज को समझे दूसरी तरीके से। यहाँ पे जो वोल्टेज है वो आप 240 प्लग इन करेंगे तो यहाँ पे जो पावर आएगा 60 watt is equal to 240 whole square divided by R. यहाँ से आप आर की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपने यहाँ पे 240 डाला है तो दोनों के अक्रॉस वोल्टेज की जो वैल्यू है वो इक्वली 120 वोल्ट्स 120 वोल्ट स्प्लिट हो जाएगी, क्योंकि हम जानते हैं कि सीरीज कनेक्शन में वोल्टेज स्प्लिट इक्वली होते हैं जब दो आइडेंटिकल रेजिस्टेंस होते हैं। तो अब जो हम P is equal to V square by P dash is equal to V square by R लगाएँगे, वहाँ पे R की वैल्यू सिंगल बल्ब के लिए चेंज नहीं हो रही है, लेकिन जो वोल्टेज उसको मिलना चाहिए था 240 वोल्ट, उसकी जगह पे अब यहाँ पे सिर्फ मिल रहा है 120 वोल्ट, क्योंकि सिंगल बल्ब को सिर्फ 120 वोल्ट्स मिल रहा है, यानी कि वोल्टेज हो गया आधा, तो पावर उसका स्क्वायर यानी कि पावर वन फोर्थ हो जाएगा। तो पहले पावर था 60 वॉट, अब हो जाएगा डिवाइडेड बाय फोर, यानी कि 15 वॉट पावर एक बल्ब एमिट करेगा, यानी कि दोनों बल्ब मिला के 30 वॉट पावर एमिट करेंगे, यानी कि दोनों बल्ब अपनी फुल ब्राइटनेस से वन फोर्थ एफिशिएंसी से काम करेंगे और ओवरऑल ब्राइटनेस भी आप देखेंगे तो पहले में 60 वॉट थी, यहाँ पे सिर्फ़ 30 वॉट आ रही है। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे समझा सकते हैं। यहाँ पे हमें दिया गया है कि two bulbs are rated this and this, यानी कि एक जो बल्ब है उसको मैं B1 बोल दूँगा। ये जो B1 bulb है उसकी जो पावर है वो 60 वॉट है, लेकिन कब? जब आप उसको 220 वोल्ट्स पूरा सप्लाई करते हैं तब। दूसरा बल्ब है उसको आप सिर्फ़ 110 वोल्ट देने पे 110 वोल्ट देने पे, इसको मैं B2 कहूँगा, ये B2 की जो पावर है वो आ रही है 60 वॉट सिर्फ़ 110 देने पे। अब हमें पूछा गया है calculate the ratio of the resistance. आपको ध्यान रखना है बच्चों कि कभी-कभी यहाँ पे कैलकुलेट की जगह कंपेयर भी पूछ सकते हैं, कंपेयर में यानी कि आपको दोनों रेजिस्टेंसेस के रेशियो लेने हैं। तो यहाँ पे मैं रेजिस्टेंस R1 बोलूँगा और P is equal to P1 square is equal to V V1 square upon R1 और यहाँ पे मैं कहूँगा P2 P2 sorry power is equal to V square upon R, तो यहाँ पे P2 is equal to V2 square upon R। तो यहाँ पे पावर P1 जो है उसकी वैल्यू हमें 60 दी गई हुई है, इज इक्वल टू 220 का जो स्क्वायर है डिवाइडेड बाय R1, यानी R1 की जो वैल्यू है वो आ रही है 220 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 60। आप इसको पूरा सॉल्व ना करें क्योंकि रेशियो में वैसे भी कटने वाला है। यहाँ पे जो R की जो वैल्यू है R2 की जो वैल्यू है वो आ जाएगी V2, यानी कि 110 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय पावर जो है वो 60 वॉट आ रहा है। तो अगर आप अभी R1 divided by R2 ratio लेते हैं तो यहाँ पे 220 का square divided by 60 upon 110 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 60, यानी कि ये जो हो जाएगा 220 divided by 60 multiplied by square, यहाँ पे 60 अपॉन 110 का स्क्वायर। ये कटने के बाद आप यहाँ पे 220 का डिवाइडेड बाय 110 का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी 1 2, यानी कि ये रेशियो आ जाएगा फोर इज टू वन, जो कि हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर 13 पे चलते हैं। यहाँ पे हमें एक बल्ब दिया हुआ है और उसको अगर आप 230 वोल्ट्स पूरा सप्लाई करते हैं तो उसका जो पावर है वो इनडायरेक्टली आप इसको ब्राइटनेस भी बोल सकते हैं, यानी कि इतने ब्राइटनेस से ग्लो करेगा या फिर इसका जो पावर आउटपुट है वो 250 वॉट का रहेगा। अब हमें यहाँ पे पूछा गया है कि आप ELECTRICAL ENERGY फाइंड करें, तो ELECTRICAL ENERGY होता है पावर इनटू टाइम, और मैं यहाँ पे जो पावर की वैल्यू है वो 250 वॉट्स रखूँगा। टाइम हमें पूछा हुआ है कि भाई एक घंटे में, कि भाई वन आवर में ELECTRICAL ENERGY कंज्यूम करनी है हमें, तो वन आवर, तो इसको मैं 250 वॉट आवर लिख सकता हूँ, डिवाइडेड बाय अगर मैं 1000 करूँ तो 250 डिवाइड बाय 1000 यानी कि 0.25 किलो वॉट आवर आ जाएगा, यानी कि इतने यूनिट्स 0.25 यूनिट्स।
और हम ये भी जानते हैं बच्चों कि वन किलोवाट आवर यानी होता है 0.25 point two five into one kilowatt hour यानी कि 0.25 point two five into six into sorry मैंने यहाँ पे गलती कर दी। और हम जानते हैं कि वन किलोवाट आवर होता है 3.6 point six into ten raise to six joules यानी अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, आपको answer nine into ten to the power five joules आ जाएगा। तो ये हमारा पार्ट वन का प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन है। और अब पूछा हुआ है कि time in which the bulb is going to consume this much energy connected with this much amount of volts. तो आइए अब हम सेकेंड पार्ट सॉल्व करें। यहाँ पे हमें दिया हुआ है कि बल्ब इतनी एनर्जी कंज्यूम कर रहा है और 230 वोल्ट से ही कनेक्टेड है, यानी कि अगर इतने वोल्ट से कनेक्टेड है तो पावर उसका सेम ही जनरेट रहेगा। लेकिन अगर इससे कम या ज्यादा होता तो हम फंस सकते थे प्रॉब्लम में, लेकिन वो हमारे पास अभी वो कंफ्यूजन का स्कोप नहीं है। तो electrical energy is equal to power into time. आप यहाँ ध्यान से देखिए कि उन्होंने कहा है कि वन किलोवाट आवर यानी thousand watt hour is equal to power जो है वो 250 वॉट ही रहेगा इनटू टाइम हमें नहीं दिया गया, वही टाइम हमें निकालना है। 251 जा 254 जा, दोनों साइड से वॉट वॉट कैंसिल, यहाँ पे टाइम की वैल्यू आ रही है वो फोर आवर्स आ रही है। तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तीन हीटर्स को हमने पैरेलल में लगा रखा है, तो यहाँ पे ये heater number one, heater number two और हीटर नंबर थ्री, कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे जो सप्लाई है उसको हमने मेंटेन रखा है 100 वोल्ट्स पे, यानी कि तीनों को 100 वोल्ट्स मिलेंगे क्योंकि पैरेलल कनेक्शन में पोटेंशियल डिफरेंस सब जगह सेम रहता है। ठीक है, यानी अगर आपने एक सिंगल हीटर को 110 दिया होता तो उसकी अक्रॉस 250 वॉट एनर्जी रिलीज होती एक सेकंड में। 250 वॉट हमें पावर मिलता एक सेकंड में जब हम उसको 100 वोल्ट्स बैटरी का वोल्टेज सप्लाई करते तो, यानी कि एक सेकंड में 250 जूल्स ये स्पेंड करेगा। वही केस यहाँ पे भी बनेगा क्योंकि यहाँ पे तीनों तीन को 100 100 100 पूरा मिल रहा है क्योंकि पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज सेम रहता है। तो ये पूछ रहा है कि कितना ये करंट टेकअप करेगा, यानी कि ये जो करंट I है वो तीन पार्ट में स्प्लिट अप हो जाएगा, I one, I to और I three, और तीनों की जो वैल्यू है वो सेम रहेगी क्योंकि रेजिस्टेंस भी सेम है और वोल्टेज भी तीनों को सेम मिल रहा है। यानी कि अगर मैं एक करंट निकाल लेता हूं तो मल्टीप्लाई बाई थ्री कर दूं, वही मेरा टोटल करंट I रहेगा। तो यहाँ पे जो पावर है वो 250 वॉट है। तो यहाँ पे आइए पावर की वैल्यू निकालते हैं। Power is equal to V square upon R.
या फिर हम और कौन कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं? P is equal to V into I और P is equal to I square into R. ये फॉर्मूला हम नहीं लगा पाएँगे क्योंकि हमारे पास आई और आर दोनों नहीं है, लेकिन ये फॉर्मूला लगाने से दिक्कतें थोड़ी बढ़ जाएगी क्योंकि आपको आर निकाल के उसके बाद I find करना पड़ेगा। लेकिन ये फॉर्मूला आप इजीली लगा सकते हैं, यानी कि 250 watt is equal to voltage जो है यहाँ पे 100 वोल्ट है और करंट की जो वैल्यू है वो आई, यानी कि एक हीटर को आई जितना करंट यहाँ पे, मतलब आई की जो वैल्यू आएगी वो है 250 डिवाइड बाय 100, यानी कि आ जाएगा ये 2.5 एम्पियर्स। यानी कि एक हीटर को 2.5 एम्पियर्स की जरूरत पड़ेगी, तो इसको भी 2.5, इसको भी 2.5 और इसको भी 2.5, यानी कि बैटरी में से टोटल 7.5 एम्पियर्स करंट निकलेगा, जो कि 2.5, 2.5, 2.5 में स्प्लिट होगा। वापस से तीनों करंट ये जंक्शन पे यहाँ पे मिलेंगे और वापस से 7.5 एम्पियर्स करंट बैटरी में वापस जाएगा। तो वही हमारा आंसर है 7.5 एम्पियर्स पहले पार्ट का। हमें ये पूछा हुआ है कि find the resistance of each heater. अब आप ये भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, V is equal to I into R for each resistor. अगर मैं एक रेजिस्टर के अक्रॉस आप कोई सा भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, तो एक को जो वोल्टेज हम दे रहे हैं वो 100 वोल्ट उसको पूरा मिल रहा है, करंट जो है उसका 2.5 एम्पियर्स और रेजिस्टेंस हम निकाल सकते हैं, तो आर की जो वैल्यू है वो 100 अपॉन 2.5 यानी कि 1000 डिवाइडेड बाई 25 यानी कि आ जाएगा 40 ओम्स। तो एक जो है वो रेजिस्टेंस एक हीटर का वो आ रहा है वो 40 ओम्स है, और तीनों को निकाले तो तीनों पैरेलल में तो one by forty plus one by forty plus one by forty यानी forty by three equivalent resistance आएगा। अब हमें पूछा है कि यहाँ पे मैं लास्ट पार्ट सॉल्व करूँगा, शायद से बच्चों आपको ना दिखे, ये 100 अपॉन टू पॉइंट फाइव, ये 1000 अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो लाइए मैं यहाँ पे वापस से लिख दूं। ये जो है ये पार्ट शायद से आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं वापस से लिख दूं। यहाँ पे आर की जो वैल्यू आएगी वो आएगी 100 डिवाइड बाई 2.5 यानी कि 1000 अपॉन 25 यानी कि जो वैल्यू है 40 ओम्स आ जाएगी। ठीक है, अब हमें क्या पूछा है कि energy supplied in kilowatt hours three heaters in five hours. चलिए तो ये हम देखें तीनों हीटर्स को पाँच घंटे में कितनी पावर, कितनी एनर्जी हम सप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो एक हीटर को जो है वो यहाँ पे 250 वॉट और 5 आवर्स जल रहा है, यानी कि ये जो इसका पावर, इसकी जो ELECTRICAL ENERGY होगा वो power into hour, power into time हो जाएगी, यानी कि 250 इंटू 5 यानी कि 25 फाइव 125 और 0 इतना वॉट आवर, यानी कि 1 डिवाइड बाई 1000 करें तो 1.25 किलो वॉट आवर, इतनी एनर्जी एक को चाहिए।
उतनी ही एनर्जी दूसरे को और उतनी ही एनर्जी तीसरे को। यानी सिंपली टोटल एनर्जी हम कैलकुलेट करें तो थ्री इंटू पावर कंज्यूम्ड या फिर energy consumed by single heater आप कह सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे three into one point two five kilo watt hour आ जाएगा, यानी कि आपका आंसर जो है वो three point seven five kilo watt hour आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब 15 देखें तो यहाँ पे बैटरी है, उसका पोटेंशियल डिफरेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस दिया हुआ है, ये सॉरी ये 2.5 ओम है यहाँ पे, और स्टडी करंट इतना फ्लो रहा है, ये सारी चीजें आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। और ये आंसर में भी यहाँ टू नहीं है, ओम है। तो एक बल्ब है जिसको हम एक रेजिस्टेंस के तौर पे ड्रॉ करेंगे, उसके अक्रॉस हमने पोटेंशियल डिफरेंस 4 वोल्ट्स का लगाया हुआ है और यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस 2.5 ओम है। इसका बल्ब और internal resistance of the battery, यानी कि बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस है वो 2.5 ओम्स है। इसका तो आर है, रेजिस्टेंस हमें पता नहीं है, हम आर लिखेंगे। और बैटरी का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है कुछ इस तरीके से, बैटरी के अंदर का रेजिस्टेंस वो 2.5 ओम है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले ही इलेक्ट्रिसिटी के NUMERICALS में समझाया हुआ है कि ये रेजिस्टेंस को आप बाहर निकाल सकते हैं, यानी कि ये प्रॉब्लम हो जाएगी कुछ इस तरीके से, ये आर रेजिस्टेंस और ये बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस जो है 2.5 ओम, ये दोनों सीरीज में जुड़ेंगे और अब हमारे पास 4 वोल्ट्स की बैटरी है कुछ ऐसे, ठीक है। और यहाँ से बैटरी में से 0.5 एम्पियर करंट निकल रहा है, ठीक है। तो अब हमें पूछा है कि energy, total energy spent by the battery in 10 minutes. अगर हमें आर की वैल्यू यहाँ से मिल जाती है तो इसके अक्रॉस आई स्क्वायर आर अगर हम निकालें तो हमें इसके अक्रॉस आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि यहाँ पे जो वोल्टेज आएगा, सपोज इसके अक्रॉस मैं V1 कह दूं, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो उसको मैं V2 बोलूंगा। और हम जानते हैं कि सीरीज कनेक्शन में वोल्टेज स्प्लिट होता है, यानी कि 4 वोल्ट है वो V1 प्लस V2 हो जाएगा, ठीक है। तो V1 की जो वैल्यू है इससे गुजरता हुआ करंट और यानी कि 0.5 amperes multiplied by R plus इसके नीचे से भी सेम करंट गुजर रहा है 0.5 मल्टीप्लाइड बाय आर जो है वो 2.5 is equal to 4 volts. तो आर इंटू इसको मैं हाफ लिख रहा हूं, तो R by two plus two point five यानी कि ये फाइव बाई टू और ये भी यानी कि five by four is equal to four. इसको ऊपर नीचे मैं टू टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ पे हम ऊपर नीचे टू टू को मल्टीप्लाई करने के बाद two R plus five by four is equal to four, यानी कि two R plus five is equal to sixteen, तो two R is equal to ग्यारह ओम, यानी कि जो रेजिस्टेंस ऑफ द बल्ब है उसकी वैल्यू हमारे पास आ रही है 5.5 ओम, जो कि हमारा बल्ब का रेजिस्टेंस आ गया है। तो सेकंड का आंसर 5.5 ओम, ये वाला जो बल्ब है वो 5.5 ओम का आ रहा है। अब हमें क्या पूछा है कि ये जो बल्ब है उसके अक्रॉस जो रेजिस्टेंस सॉरी ELECTRICAL ENERGY वो कितनी है, यानी कि हम जानते हैं कि इसके अक्रॉस जो करंट फ्लो हो रहा है वो 0.5 ओम है और इसका रेजिस्टेंस हमने 5.5 ओम निकाल रखा है और टाइम जो है वो 10 मिनट्स दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पे 600 सेकंड्स के लिए करंट फ्लो हो रहा है। तो हम जानते हैं कि यहाँ से जो हीट एनर्जी निकलेगी वो है I square R into T, यानी कि आई स्क्वायर जो है वो 0.5 सॉरी यस हाँ 0.5 एम्पियर, यहाँ मैंने गड़बड़ की है यूनिट लिखने में, यानी कि हाफ का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस। आप इसको 11 बाई टू ही लिखें, थोड़ा कैलकुलेशन इजी रहता है, इसलिए मैं आपको मैथ्स की शॉर्ट ट्रिक्स बता रहा हूँ। तो one by four into eleven by two into six hundred, यानी कि ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू थ्री हंड्रेड, वापिस two one fifty, two two, two one ज़ा टू सेवेंटी फाइव ज़ा, और सेवेंटी फाइव इंटू इलेवन जो ये है वो एट ट्वेंटी फाइव आ रहा है। और सब कुछ हमारे पास एसआई यूनिट्स में, तो हीट एनर्जी की वैल्यू हमें जूल्स में मिल जाएगी। यस मैडम, मैडम, मैडम આવી જાઓ, કરો કામ હતું।
નીચે જાઓ તો
હા, તમે વાત કરી હતી? સારું, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास दो रेजिस्टेंसेस है और दोनों पैरेलल में कनेक्ट किए हुए हैं, यानी कि एक रेजिस्टेंस हमारे पास 4 ओम का, दूसरा वाला जो रेजिस्टेंस है वो हमारे पास 6 ओम का। दोनों को हमने पैरेलल में जोड़ रखा है with a battery of 6 volts. और हम पहले भी देख चुके हैं कि अगर यहाँ पे कोई इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं हो, जैसे कि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बैटरी के पास इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है, in that situation only battery के पास इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है, तब भी यहाँ पे 6 वोल्ट्स और इसको भी 6 वोल्ट्स पूरे वोल्टेज मिलेंगे, क्योंकि पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज सेम रहता है तो 6 वोल्ट्स दोनों को मिलेंगे। अब यहाँ पे इसके अक्रॉस अगर मैं पावर P1 बोलूं और इसको मैं P2 बोलूं, ठीक है, एक ये है मेथड सॉल्व करने का, और दूसरा मेथड है आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करके करें, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पे P1 जो होगा वो होगा V1 square by R1, और V1 की जो वैल्यू है वो तो 6 वोल्ट है, यानी 6 स्क्वायर डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस है 4 ओम, और 36 डिवाइडेड बाय 4 यानी कि आ जाता है 9 वॉट्स। उसी हिसाब से मैं पावर P2 find करूँ तो P2 is equal to V2 square upon R, यानी कि अगेन 6 का square divided by R, R की जो वैल्यू है वो 6 है, यानी कि यहाँ पे मैं सिक्स सिक्स वॉट पावर मिलेगा। तो इसको और एक तरीके से भी किया जा सकता है, यानी कि टोटल पावर की जो वैल्यू हम देखें, total power supplied by battery is equal to P1 plus P2, यानी कि 6 प्लस 9 यानी कि 15 what is our answer. इसको दूसरी तरीके से भी किया जा सकता है, जैसे कि हम आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करें, one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two, यानी कि one upon four plus one upon six. ऊपर नीचे अगर हम फोर या सिक्स से मल्टीप्लाई करें, सिक्स सिक्स, इसको फोर फोर, यानी कि one upon R E Q की जो वैल्यू है वो आ जाएगी टेन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो 2.4 ओम आ गई है हमारे पास। तो हम इसको सिंगल रेजिस्टेंस कंसिडर करेंगे 2.4 ओम, एंड यहाँ पे बैटरी जो है वो सेम 6 वोल्ट्स की रहेगी, यानी कि हमने पूरा 4 और 6 का जो पैरेलल कनेक्शन है उसको एक ही रेजिस्टेंस में दिखाया है लाइक दिस। अब यहाँ पे पूरा वोल्टेज 6 वोल्ट इसको मिलेगा, और अगर आप, आप यहाँ पे पावर फाइंड करें तो पावर की जो वैल्यू आएगी वो वी स्क्वायर अपॉन आर आएगी, यानी कि यहाँ पे हमें वैल्यू आएगी six square upon two point four, यानी कि thirty six upon two point four, यानी कि three sixty upon twenty four, six sixty, six four जा, वापस से हमें फिफ्टीन वॉट आंसर आ जाएगा। तो आप कोई से भी तरीके से कर सकते हैं। इस मेथड का फायदा क्या है कि आपने दोनों क्वेश्चन एक साथ सॉल्व कर लिए, इंडिविजुअल पावर्स भी आपको आ गए और सिर्फ पावर दोनों को आपको ऐड करना है। आप ये समझिए कि एक सेकंड में पहला वाला जो बल्ब है 4 ओम का, वो कितना 9 जूल स्पेंड कर रहा है एक सेकंड में, और दूसरा वाला जो बल्ब है 6 ओम रेजिस्टेंस वाला, वो एक सेकंड में 6 जूल यूज कर रहा है। मतलब बैटरी को टोटल 15 जूल्स की सप्लाई करनी होगी एक सेकंड में, इसलिए टोटल रेजिस्टेंस, तो, टोटल पावर जो है वो रेजिस्टेंस के अक्रॉस 15 वॉट आ रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें, यहाँ पे ईएमएफ दिया हुआ है बैटरी का, इंटरनल रेजिस्टेंस दिया हुआ है, दो रेजिस्टेंसेस दिए हुए हैं और दोनों को सीरीज में। तो चलिए पहले हम ये डायग्राम ड्रॉ करें, एक ये, एक ये, और यहाँ पे बैटरी का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है। मैं जानबूझ के यहाँ पे बैटरी बड़ी बना रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि इंटरनल रेजिस्टेंस कहाँ है। तो टू ओम का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो अंदर है, इसको मैं आर वन कहूंगा फोर ओम्स, और इसको मैं are to कहूंगा सिक्स ओम्स, ठीक है। और पंद्रह वोल्ट की बैटरी है यहाँ पे, और six ohm, find the electrical energy spent per minute in six ohm resistance, मतलब ये फाइंड करना है। चलिए हम सारे के सारे फाइंड कर लेंगे, वो कोई बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तीनों रेजिस्टेंसेस को सीरीज में जोड़ेंगे। जैसे कि मैंने आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी में पहले ही बताया है कि सिक्स ओम, फोर ओम और ये जो टू ओम ओम है उसको आप बाहर निकाल के सीरीज में जोड़ सकते हैं। टोटल फिफ्टीन वोल्ट की बैटरी है। तो यहाँ पे आपको एक सिंगल रेजिस्टेंस मिलेगा 15 वोल्ट की बैटरी के अक्रॉस, तीनों तीन सीरीज में, यानी कि 12 ओम और 15 वोल्ट्स। इससे क्या फायदा है कि आप directly Ohm's law V is equal to I R लगा के ये पूरा वोल्टेज इसी को मिलने वाला है। तो 15 वोल्ट यहाँ पे, यानी कि 15 volt is equal to 2 I की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, आर की जो वैल्यू है वो 12 है, यानी कि जो करंट की वैल्यू है 15 डिवाइडेड बाय 12 आ रही है 1.25 एम्पियर्स। तीनों सर्किट सेम है, यानी कि यहां से जो निकला हुआ करंट 1.25 एम्पियर्स इसमें से भी पास होगा, सीरीज में है, या फिर इसमें से भी पास होगा। तो 1.25 एम्पियर यहां से पास हो रहा है, तो हम जानते हैं कि यहां से जो हीट एनर्जी निकलेगी H is equal to I square R T होगी, या फिर आपको अगर पावर निकालना है तो डिवाइडेड बाय टाइम कर ले आप। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि पावर इज इक्वल टू, या सिंपली हम हीट एनर्जी फाइंड करेंगे, H is equal to I square, current जो जा रहा है वो 1.25 का होल स्क्वायर इंटू आर की जो वैल्यू है वो 6 ओम, और जो हमें यहाँ पे टाइम दिया गया वो पर मिनट, यानी कि एक मिनट, यानी कि 60 सेकेंड्स। तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई करें 1.25 multiplied by 1.25 multiplied by 6 multiplied by 60, ये आ जाता है 562.5 जूल्स। तो यही आपकी हीट एनर्जी का आंसर है। और आप सेम फॉर्मूला यहाँ पे भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे H is equal to I square, current तो यहाँ से सेम ही जा रहा है 1.25, तो 1.25 का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस यहाँ पे 4 इंटू टाइम, अगर आप 1 मिनट चाहें तो ये आप पे लगा के आप आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे एक वाटर की इलेक्ट्रिक कीटल दी हुई है, सप्लाई ये है, टाइम दिया हुआ है, रीच इट्स बॉइलिंग पॉइंट यानी कि हमको बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री समझना है, और हाउ लॉन्ग यानी मतलब यहाँ पे हमें टाइम पूछा हुआ है, ठीक है। और ये भी कहा है कि अगर ये सप्लाई 220 से 200 वोल्ट हो जाए तब कितना टाइम लगेगा। तो सबसे पहले आइए हम ये सोचें कि यहाँ पे एक पानी है, ठीक है, और पानी के अंदर जो हीटिंग कॉइल होती है इस तरीके से, उसमें से करंट फ्लो करता है और पानी गर्म होता है, ठीक है। तो ये जो सप्लाई है वो 220 वोल्ट्स है यहाँ पे, और टाइम लग रहा है पाँच मिनट। कहाँ से कहाँ तक पहुँचने में, उसका जो भी वाटर का टेम्परेचर हो वहाँ से बॉइलिंग पॉइंट यानी कि 100 डिग्री पहुँचने पे, ठीक है। तो सेम प्रॉब्लम अगर उतना ही पानी, तो आइए हम यहाँ पे दोनों का इनिशियल टेम्परेचर हम कुछ भी मान लेते हैं 27 डिग्री सेल्सियस दोनों में, यहाँ पे भी 27 डिग्री सेल्सियस सिमिलर सिचुएशन है। तो यहाँ पे जो हीटर में से हीट एनर्जी निकलेगी उसके कारण पानी का जो टेम्परेचर है, और ये mass of the liquid suppose कुछ भी एम किलोग्राम है, सेम ही एम किलोग्राम का वाटर यहाँ पे भी है, तो उसको जो पानी को एम के जी वाटर को 25 से या 27 से 100 डिग्री तक पहुँचने के लिए हीट एनर्जी की जरूरत है, उतनी दोनों में सेम लगेगी। मान लीजिए फर्स्ट केस में 100 जूल्स चाहिए ताकि वही पानी 27 से पहुँच, पहुँचे 100 डिग्री पे, तो उतनी हीट एनर्जी नेक्स्ट केस में भी चाहिए होगी। आप ये समझे दोनों बात को। लेकिन एक में हीटर को पूरा फुल पावर मिल रहा है इसलिए वो अपनी फुल कैपेसिटी से चल रहा है, इसलिए पाँच मिनट लग रहे हैं। लेकिन दूसरे केस में उसको जितना पावर, जितना वोल्टेज मिलना चाहिए उससे कम मिल रहा है, तो अपनी फुल एफिशिएंसी पे काम नहीं करेगा, तो जितनी हीट एनर्जी उसको निकालनी है वो कम निकालेगा, उसके कारण उसको ज्यादा टाइम लगेगा। यानी कि यहाँ पे अगर हम हीट एच की जो वैल्यू देखें वो हो जाएगी V square upon R into T one. H जो है वो क्वांटिटी ऑफ हीट एनर्जी है जो वाटर को चाहिए एम के जी वाटर को 27 से 100 डिग्री पहुँचने तक, और वही हीट एनर्जी यहाँ पे भी चाहिए होगी, same amount of heat energy. पानी का मास सेम है, पानी जितने पे था वहाँ से जहाँ पहुंचाना है वो भी सेम है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सेम है, तो दोनों केस में हीट एनर्जी की रिक्वायरमेंट सेम है। लेकिन जो हीट एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है वो पहले केस में यहाँ पे मैं V one square upon R into T one लिखूँगा, यहाँ पे same heat energy is equal to V two square upon R into T two लिखूँगा, क्योंकि दोनों केस में हीटर का रेजिस्टेंस हम सेम रखेंगे, हीटर का रेजिस्टेंस हम चेंज नहीं करते बच्चों, ठीक है। तब यहाँ पे हमारे पास इक्वेशन आएगी V one square upon R into T one is equal to V two square upon R into T two.
दोनों साइड से आर आर कट हो जाएँगे तो V one square upon V two square into T one is equal to T two आ जाएगा। यानी कि ये जो है वो 220 का स्क्वायर अपॉन 200 का square into five minutes is equal to T two आ जाएगा। बच्चे काफ़ी बार यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जो टाइम है और यहाँ पे वोल्टेज है वो दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है, टाइम प्रोपोर्शनल टू we नहीं है, time proportional to V square है, इसलिए क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की मेथड यहाँ पे नहीं चलेगी। तो 220 मल्टीप्लाइड बाय 220 divided by 200 divided by वापिस से 200 और मल्टीप्लाइड बाय 5 मिनट्स करें तो 6.05 आ रहा है। तो यहाँ पे आपको जो टाइम लगेगा T2 वो 6.05 मिनट्स लगेंगी। यही है हमारा आंसर। तो आपको एक चीज समझनी चाहिए, दोनों में हीट तो सेम चाहिए, लेकिन एक में हीटर को पूरी पूरी वोल्टेज मिल रही है, वही हीटर जो 220 पे चलता है अगर उसको आपने 100 वोल्ट पे लगाया तो उसको पूरी एनर्जी नहीं मिल रही है, तो उसको हीट उतनी हीट जनरेट करने में ज्यादा टाइम लगेगा। क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं लग, नहीं करना बच्चों, क्योंकि यहाँ पे जो टाइम है वो वोल्टेज के स्क्वायर से प्रोपोर्शनल है। अगर सिंपली वोल्टेज के प्रोपोर्शनल होता तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन चल जाता, ठीक है। तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखें। एक इलेक्ट्रिक टोस्टर है हमारे पास जो इतना करंट खींच रहा है, सोर्स वोल्टेज ये है और ये है। हमें वापस से कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन फाइंड करना है, तो क्वांटिटी ऑफ हीटर, ठीक है, कितना है वन, power of heater, time और एनर्जी, ठीक है। दो घंटे के लिए यहाँ पे हम हीटर को चला रहे हैं। अच्छा, पावर हमें पावर हम हीटर का कैसे निकालेंगे, P is equal to V into I, तो 220 वोल्ट इंटू जो करंट है वो 8 एम्पियर, यानी कि eight zero zero eight six one इतने वॉट का हीटर है। और अगर हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करें तो 17 यानी ये हो जाएगा 3520 वॉट्स। मुझे एक बार वापस से कैलकुलेशन चेक करनी होगी, हाँ सही है, वॉट इंटू आवर. तो ये हमारे पास वॉट आवर है, इसको डिवाइडेड बाय थाउजेंड करूँगा तो 3.520 किलो वॉट आवर एक यूनिट, यानी कि एक किलो वॉट आवर, यानी कि हमारे पास 3.52 यूनिट्स है और एक यूनिट का जो प्राइस है वो 4.5, यानी इतने यूनिट का जो प्राइस है या इतना हो जाएगा, यानी आपको 15.84 रुपीस देने पड़ेंगे यहाँ पे। मैंने क्या किया, एक यूनिट को एक किलो वाट आवर माना है, जो कि उतना ही होता है। तो एक यूनिट यानी एक किलो वाट आवर का 4.50 तो इतने किलो वाट आवर का कितना, तो उतना हमें आंसर मिल रहा है। यहाँ पे हमारे पास एक आयन है और पावर भी उसका दिया हुआ है। इतने घंटे अगर हम डेली चलाए तो एक वीक का कितना होगा। तो आइए यहाँ पे वापस से वही ट्रिक आजमाते हैं। क्वांटिटी, यहाँ पे हम पावर लिखेंगे, उसके बाद हम यहाँ टाइम लिखेंगे, उसके बाद हम एनर्जी लिखेंगे। यहाँ पे जो क्वांटिटी है एक ही आयन है और उसको हम तीन घंटे यहाँ पे चलाते हैं। पावर जो है ऑलरेडी हमें यहाँ पे दिया हुआ है टू किलोवाट, यानी टू किलोवाट ही आप इसको रखें तो क्या है मल्टीप्लिकेशन इन दोनों का अगर आप करें तो डायरेक्ट सिक्स किलो वाट आवर आ जा रहा है। लेकिन ये एक दिन का है, क्योंकि ये पर डे का जो हमने कैलकुलेशन किया है, ये this is for per day, क्योंकि एक दिन में तीन घंटे, अगर पर वीक निकालना है आपको तो मल्टीप्लाइड बाय सेवन करना पड़ेगा, तो seven six forty two kilo watt hour, यानी कि ये पर वीक का है। और एक किलो वाट आवर का दाम है चार पॉइंट पच्चीस रुपए, यानी कि forty two into four point two five, ये हो जाएगा हमारा one seventy eight point five rupees. तो इतने रुपए हमें भरने पड़ेंगे, ठीक है। आइए अब हम लास्ट क्वेश्चन देखें। गीजर का पावर रेटिंग दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, और गीजर को हमने उतने पे ही कनेक्ट किया हुआ है, वही वोल्ट पे। उससे अगर कम में करते तो इतने पावर वो आउटपुट में नहीं दे सकता, और अगर ज्यादा देंगे तो फिर वो फ्यूज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला लगेगा वो P is equal to V into I। Power हमें गीजर से इतना निकालना है, वोल्टेज हम उसको उतना ही दे रहे हैं जितना पे, जितने पे वो चलना चाहिए, तो करंट की जो वैल्यू है वो आ जाएगी सिक्स एम्पियर्स। तो यहाँ six ampere safe value of current है, उससे ज्यादा अगर आप देंगे तो हीटर फ्यूज हो जाएगा, उससे कम देंगे तो 1500 वॉट वो पावर नहीं देगा, उससे कम देगा। और हमें ये जानना है कि कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी 50 घंटों में। तो आप जानते हैं कि एक यहाँ पे क्वांटिटी है हमारे पास, हमें एनर्जी निकालनी है, क्वांटिटी एक है, पावर जो है वो सॉरी 1.5 किलोवाट है और 50 घंटे हम उसको चला रहे हैं। तो इन दोनों का मैं मल्टीप्लाई करूं, नंबर ऑफ हीटर से मल्टीप्लाई करूं, तो ये आ जाएगा हमारे पास 75 watt hour, sorry kilo watt hour, और 75 यूनिट्स हो गए हैं, और एक यूनिट का जो प्राइस है वो हमें दिया गया है, यानी 75 यूनिट मतलब 75 इंटू फोर पॉइंट टू जीरो, तो 75 आ रहा है तीन सौ पंद्रह रुपये। तो सारे आंसर हमने ला दिए। तो बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हुआ होगा और आपको कोई भी टॉपिक में अगर कोई भी न्यूमेरिकल में डाउट है तो मैं ये कहूँगा कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। वीडियो देखने का खूब खूब धन्यवाद।